बात अस वक्त की सबसे महत पूर्ण जहां पंचायत चुनाव की तारिखों का एलान कर दिया गया है तीन चरणों में पंचायत चुनाव संपन्न होंगे 25 जून को पहले चुन का मतदान होगा 28 जून को मतगरना इसकी होगी तीन चरण के अगर बात करें तो यह आठ जून को संपन्न होना है जिसके लिए 11 जुलाई को मतगरना होगी तो 30 मैं से शुरू होगे 30 तरिय पंचायत चुनाव 6 जून तक नामांकन पत्र भरी जाएंगे 7 जून को नामांकन पत्र की जाच होगी वहीं 10 जून के अगर बात करें तो ये वो तारीख होगी जब नाम वापसी लिया जा सकता है पहले चरण में 115 जनपत पंचायतों में चनाव होने है दूसरे चरण में 106 जनपत पंचायतों में चनाव होने है तीसरे चरण में 92 जनपत पंचायतों में चनाव होने है 14 जुलाई को पंच, सरपंच और जन्पत चुनाव परिणाम की घोशना यहां पर की जाएगी मंद्रप्रदेश में पंचार चुनाव की तारीखों का एलान कर दिया गया है तीन चरणों पे यह चुनाव संपन्ध होंगे पहले चरण में 25 जुन को यहां पर वोट डाले जाएंगे लोग अपनी मताधिकार का प्रयोग करेंगे वहीं दूसरे चरण के लिए चुनाव 1 जुलाई को होगा तीसरे चरण के अगर बात करें तो तीसरे चरण के चुनाव 8 जुलाई को होंगे और वहीं आपको बता दे की पहले चरण में 115 जनपत पंचायत का चुनाव होना है दूसरे चरण में 106 जनपत पंचायत के चुनाव होंगे तीसरे चरण में 92 जनपत पंचायत के चुनाव होने है आगामी 30 मई से नामांकन की प्रक्रिया है वो शुरू हो जाएगी संपन न कराए जाएंगे वहीं 14 जुलाई की अगर बात करें तो 14 जुलाई को पंच सरपंच और जनपच चुनाव के परिणाम की घोशना की जाएगे तो पंचատ चुनाव की तारिकों का ऐलान कर दिया गया है पंचाि चुनाव का बेगुल यहाँ भूग चुका है तीन चरणों में पंचाि चुनाव यहाँ संपन न होंगे 6 जून तक और वही नामांकन की जो प्रक्रिया है वो आगामी 30 तारिक से शुरू हो जाएगी 30 मही से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी 6 जून तक नामांकन की प्रक्रिया लगतार चुर लेगी 7 जून को नामांकन की जाच की जाएगी जो की उम्मेदवारों की ओर से जो नामांकन पत्रजू भरी जाएंगे उसकी जाच यहाँ पर की जाएगी और इसके बाद 10 जून के अगर बात करें तो 10 जून वो तारीक होगी जब नाम वापसी वापस लिया जा सकता है वहीं जनपत पंचायत के संख्या पर अगर गौर करे तो जो तीन चरणों में चुनाव होने हैं पहले चरण में 115 जनपत पंचायतों का चुनाव होगा, दूसरे चरण में 106 जनपत पंचायत का चुनाव होगा है 25 जून 1 जूलाई और 8 जूलाई पहले चरण के लिए वोटेंग 25 जून को होगी दूसरे चरण के लिए एक जूलाई को होगी तीसरे चरण के लिए 8 जूलाई को यहाँ पर वोट डाले जाएंगे तो पहले चरण में 115 जनपत पंचायत का चुनाव होना है, जो कि 25 जूर पहले चरण पर संपन होगा, दूसरे चरण पर 106 जनपत पंचायत का चुनाव होना है, जो कि 1 जुलाई ये तारीख तै की गई है, तीसरे चरण के अगर वोटिंग की बात करें, तो तीसरे चरण के लिए 92 जगबत पंचायत हैं जिसके लिए वोटिंग 8 जुलाई को होनी है नामांकन प्रक्रिया पर अगर गौर करें तो 30 मैं से इसकी शुरुवात हो जाएगी नामांकन की प्रक्रिया की जुसके लिए 6 जून तक 30 मैं से जो प्रक्रिया ये शुरू होगी वो लगतार 6 जून तक चलेगी 6 जून तक नामांकन की प्रक्रिया निरंतर चलती रहेगी वहीं 7 जून को नामांकन की जाच की जाएगी 10 जून तक नामवापसी की प्रक्रिया यहाँ पर होनी है 14 जुलाई को पंच सरपंच और जनपत चुनाव परिणाम की घोशना कर दी जाएगी तो 3 चरणों में यहां पंचाय चुनाव की तारीकों का ऐलान कर दिया गया है चलिए इस इमामने पर और रिदा जानकारी के लिए रजनी शकरवाल जी प्रदीश मंतरी बीजेपी के हमारे साथ में फोन लाइन पर जुड़ चुके है रजनीश जी आपकी प्रतिक्रिया तीन चर्ड़नों में आपर पंचाय चुनाव होने हैं तारीकों का ऐलान हो गया है स्वाधत योग्य है जो एक प्रिक्रिया कांग्रेस के सड़्यंत्रों के करण रुक गई थी पंचाय चुनाव की वो पुना सुरू होई है बारती जनता पार्टी के कारकरता जो अलग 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 स्थानों पर चुनाव लड़ेंगे बले ही सिंबॉल पर चुनाव नहीं है अलग अलग प्रकार से और पूरे महला जनप्रत में अगर निर्वरोद आते हैं तो उनके लिए अत्रिक्त रासी देने की बात कहीं है तो यह स्वाधत योग्य है गाउंस की समरत्ता बनी रहे और अच्छे जनप्रति में दी चुनके आए बारती जनता पार्टी का यही प अमंजस के साथ में लड़ेंगे सकारात्मक भाव के साथ में लड़ेंगे और दूसरी बात है जितने अच्छे से चुनाव हो जाए नरवरोद हो जाए तो मने जैसा कहा कि इच्छा सबकी है और उसके प्रयासी हम कर रहे हैं चले बिल्कुल हमारे साथ में जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया आपका तो यहां आपको बता दे कि पंचाट चुनाव की तारीखों का एलान कर दिया गया है और तीन चरणों पर ये चुनाव संपन्न होने है पहले चरण के लिए वोटिंग 25 जून को होगी दूसरे चरण में 106 जनपत पंचायत के चुनाव होंगे तीसरे चरण के लिए 92 जनपत पंचायत के चुनाव होंगे नामांकन की प्रक्रिया पर अगर गौर करे तो 30 महीं से नामांकन की प्रक्रिया की शुरुवात हो जाएगी 6 जून तक ये नामांकन की प्रक्रिया निरंतर चले साथ जून वह तारीख होगी जब नामांकन की जाच होगी वहीं दस जून तक नाम वापसी लिए जा सकेंगे 14 जुलाई पर अगर गौर करें तो ये वो तारीख होगी जब पंच सरपंच और जनपच चुनाव के परिणामों की घोशना कर दी जाएगी 14 जुलाई के अगर बात करें तो तो पंच सरपंच और जनपच चुनाव परिणाम की घोशना यहाँ पर कर दी जाएगी 10 जून को नाम वापसी की प्रक्रिया होगी, पहले चरण में 115 जनपत पंचायतों में चुनाव संपन्न होने हैं, दूसरे चरण में 106 जनपत पंचायतों में चुनाव होने हैं, और तीसरे चरण पर अगर गौर करें तो 92 जनपत पंचायतों में चुनाव यहां होने हैं, 14 ज को इसकी मत गड़ना होगी वहीं एक जुलाई को जो ऩरण की वोटिंग होनी इसके लिए अगामी चार ता काप नीया को परिणाम्गोशित की जाएंगे और आठ जुलाई को जो इसके लिए ग्यारा तारी को मतगरना की जाएगी चलिए कॉंग्रस विदा है कॉणाल चौधरी जी हमारे साथ में जोड़ चुके है फॉन लाइन पर चौधरी जी क्या कहेंगे आप पंचाचा तुच्चनाव की तारीकों का ऐलान हो चुका है कि जान पर चौधरी जी है और पूरी तरीके से जनता भी तायार है कि बीजेए पी को सबग सिखाने के लिए तिल जिस तरीके से इनों में जिन जिन फोबी सी के साथ दोका करा है कि जो 16 OBC की सीथे थी उसके निला बच्चाय सीथों की सिर्फ वो 45 बच्ची है और 52 जिलों में जो आरक्षन के बाद के सिथी बच्ची है जो OBC के साथ दुखा इनोंने करा है उसके खिलाब दिर्टा कमर कर चुकी है दिर्टा इनने जवाब देगी पूरी तरीके से प्रदेश का किसा प्रिटा नहीं आया वो अन्ना दाता वो इनको सबग सिखाएगा वो आम इसाथ वो OBC वर का वेक्ची जिसके साथ दुखा करा है सबग सिखाने के लिए कमर कर चुका सत्ता में BJP है कॉंग्रेस अपनी साख जमाने के लिए कितनी और कैसी तयारी में नजर आ रही है अब जब कारिकों का एलान हो गया है आगामी पंचाच चुनाव के लिए पूरी तरीके से कॉंग्रेस पार्टी तयार है ताकत के साथ तयार है और जंता के बीच में है और जन्ता के दीच में काम कर रहे हैं, जन्ता को बता रहे हैं कि किस तरीके से धुका करा जो 2015 में 114 सीपे हुआ करती थी जिला पच्चाती OBCC तरीके से पच्चाती राज की किस तरीके से पच्चाती राज करने के लिए बीजेपी लगी हुई है, उसके खिलाव दिलता भी जाती पर जाती है, कि बीजेपी पंचाय से आपको जोड़े हुए उन्होंने कहा है कि कॉंग्रस पूरी तरह से तयार है और बीजेपी को जवाब इस बार देखी रहेगी और वहीं अपनी जीत को लेकर भी काफी आश्वस्ट पार्टी कहीं नजर आ रही है और इस चुनौती को स्विकार करने क पर कॉंग्रिस यहाँ पर दिखाए दे रही है तो बहरहाल इस वक्की एक लेटिस्ट और बड़ी अपडेट आपको यही बता रहे है मंद्रप्रदेश पंचाय चुनाव की तारिखों का एलान कर दिया गया है इसके लिए जो नामांकन की प्रक्रिया है वो 30 मई से 25 जून को चुनाव यहाँ पर होने है जिसके लिए 115 जन्पत पंचायतों का चुनाव होना है दूसरे चरण पर अगर गौर करे तो एक जुलाई को इसकी प्रक्रिया यहाँ पर होनी है वोटिंग की जिसके लिए 106 जन्पत पंचायत शामिल है जिनका चुनाव दूसरे चर तारीक को 28 जून को होगी वहीं एक जुलाई को जो वोटिंग होगी इसके लिए मतगर्णा चार तारीक को होगी और आठ जुलाई को होने वाले मतगर्णा वोटिंग के लिए इसकी जो मतगर्णा है वह 11 तारीक को संपन्न होगी और 14 जुलाई को पंच तरपंच और जन्पत चुनाव परिणाम की घोशना तो राजपाल स्री सोधिया जी हमारे साथ इस वक्त फोन लाइन पर जूट चुके हैं वरिष्ट बीजेपी प्रवक्ता स्री सोधिया जी क्या कहेंगे आप आपकी प्रतिक्रिया पंचायत चुनाव की तारिकों का ऐलान इस वक्त फार्टी के प्रेश कारेले में चुनाव कारेले के चुनाव कारेले जो हमारा है पहला चरण 25 जून को दूसरा चरण 1 जुलाई को और तीसरा चरण 8 जुलाई सर अब इस जो चुनाव तरी सतरी पंचायत चुनाव है कोड के आदे इसके बाद आप लोग करवा रहा है इतनी जल्दी में सब कारी करम बना है तो अब इस बार क्या नया होने वाला है बैलिट पेपर की बात कर रहे हैं? नया बस इतना ही है कि पंचायत के चुनाव भी हम EVM से ही कराते थे और चुकि पंचायत और अर्बन बाडी हमें दोनों कराने हैं और बसात का समय है तो पंचायत ही पहले कराना जरूरी होता तो अगर हम EVM से पंचायत का चुनाव कराते तो हमें डाई तीन महीने लगते और अर्बन का भी इलेक्षन हमें अभी डिक्लेयर करना है तो अगर हम अभी अर्बन का इलेक्षन डिक्लेयर करें और तीन महिने बाद उसकी वोटिंग हो तो बहुत लंबी आच्वनसंगिता चलेगी प्रदेश का विकासी ठप हो जाएगा नगरी निकाय चुनाओ कब तक तारीक है ताकि हम एक महिने के अंदर खतम कर देए नगरी निकाय चुनाओ घोशना की बात हुई है कब तक हो जाएगी जल्दी हो गया और जो निर्वाचन जो तारीक हैं उसको लेकर जो लगातार गतिरोध बना हुआ था कि अब होगा अब वो खिलियर हो चुका है तो अब जो नगरी निकाय चुनाओ होंगे और पंचाय चुनाओ होंगे तो ये आपस में कोई कि आप बोल रहा है कि बहुत जल्दी उस तारीक को घोशना की तो घाल मेल तो नहीं हो पाए जब हम तीन ही चार दिन के अंदर हमें अनौस करना है तो उसमें आप देखेंगे कि गाल मेल हो रहा है नहीं हो रहा है साथ तोर पर यहां जो राजे निर्वाचान आयोक के आयोक्त हैं पशंत प्रताब सिंगी उनका साथ तोर पर कहना है कि बहुत ही जल्दी नगरी निकाय चुनाओ की भी तारीकों को घोशना की जाएगी आज से त्री इस तरी पंचाय चुनाओ की गोशना कर दी गई है और आचार सही था लागू हो गई है कैमरामेन प्रमीन के साथ आएनेस 24 से विंग लिव भुपाल से देने शुक्त झाओ झावी की बाश छोशना है कि बाशना के साथ जाएगी लिव पंचाय के लिफ चकाय बाशना की देने की बाशना एब खंगी जो बाशना की बाशना है झाल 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 10 जून को वो तारीख है जब आप नाम वापस ले सकते हैं तो पहले चरंड में 115 जनपत पंचायतों में चुनाओ होने हैं दूसरी चरंड में 106 जनपत पंचायतों में चुनाओ होना है झाल कांचायतों में 4 जाधन 100 जनça पंचायतों chair भाल झाल करता हैो झाल